हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं सूक्ष्म तरंगें क्या होती हैं, Microwaves क्या होती हैं। सूक्ष्म तरंगें, जिन्हें लघु तरंग दैर्घ्य की रेडियो तरंगें भी कहते हैं, सूक्ष्म तरंगें की आवृत्तियां गीगाहर्ट्ज के परास की होती हैं। सूक्ष्म तरंगों की आवृत्तियां जो होती हैं वह गीगाहर्ट्ज के परास में होती हैं। ये विशेष प्रकार की निर्वात नलिकाओं, जिन्हें क्लाइस्ट्रॉन, मैग्नेट्रॉन अथवा गन डायोड कहते हैं, के द्वारा उत्पन्न की जाती हैं। सूक्ष्म तरंगे जो हैं वह विशेष प्रकार की निर्वात नलिकाओं के द्वारा उत्पन्न की जाती हैं, जिन्हें क्लाइस्ट्रॉन, मैग्नेट्रॉन अथवा गन डायोड कहा जाता है। अपने लघु तरंग दैर्घ्य के कारण विमान संचालन में रडार प्रणाली के लिए उपयुक्त है। ठीक है, लघु तरंग दैर्घ्य के कारण जो है विमान संचालन में रडार प्रणाली के लिए उपयुक्त है। रडार जो है तेज गेंदों, जैसे कि टेनिस में सर की गई गेंदों या वाहनों की गति ज्ञात करने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले यंत्र चाल गनों, गनों की कार्य प्रणाली का भी आधार है। माइक्रोवेव ओवन इन तरंगों का एक रोचक घरेलू उपयोग है। सूक्ष्म तरंगों का एक उपयोग माइक्रोवेव ओवन है जो घर में यूज होता है। इन ओवनों में सूक्ष्म तरंगों की आवृत्ति इस प्रकार चुनी जाती है कि वे जल के अणुओं की अनुनाद आवृत्ति से मेल खा सकें, ताकि तरंगों की ऊर्जा प्रभावी रूप से अणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ाने के लिए स्थानांतरित की जा सके। इससे किसी भी जलयुक्त खाद्य पदार्थ का ताप बढ़ जाता है। ठीक है, तो सूक्ष्म तरंगें लघु तरंग दैर्घ्य की रेडियो तरंगों की आवृत्तियां गीगाहर्ट्ज के परास में होती हैं। ये विशेष प्रकार की निर्वातित नलिकाएं, जिन्हें क्लाइस्ट्रॉन, मैग्नेट्रॉन अथवा गन डायोड कहते हैं, के द्वारा उत्पन्न की जाती हैं। अपने लघु तरंग दैर्घ्य के कारण विमान संचालन में रडार प्रणाली के लिए उपयुक्त होती हैं। रडार तेज गेंदों, जैसे कि टेनिस में सर की गई गेंदों या वाहनों की गति ज्ञात करने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले यंत्र, चाल गनों, गनों की कार्य प्रणाली का भी आधार है। माइक्रोवेव ओवन इन तरंगों का एक रोचक घरेलू उपयोग है। इन आवनों में सूक्ष्म तरंगों की आवृत्ति इस प्रकार चुनी जाती है कि वे जल के अणुओं की अनुनाद आवृत्ति से मेल खा सकें, ताकि तरंगों की ऊर्जा प्रभावी रूप से अणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ाने के लिए स्थानांतरित की जा सके। इससे किसी भी जलयुक्त खाद्य पदार्थ का ताप बढ़ जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, यह था आपका सूक्ष्म तरंगों के बारे में।